जय हिंद दोस्तों, welcome back to our channel, welcome back to Jobteria. I hope कि आप लोग अच्छे होंगे और अपनी तैयारी में बेहतरीन तरीके से लगे होंगे। एक बार फिर आप सभी को Jobteria फैमिली में बहुत बहुत वेलकम करते हैं। जी हाँ दोस्तों, रिसेंट का एक बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। जस्ट जो है, जो है रिलीज़ की गई है नोटिस जेएसएससी ने जारी किया है रिगार्डिंग Jharkhand sahayak Acharya परीक्षा से संबंधित। Jharkhand sahayak Acharya परीक्षा से संबंधित एक आवश्यक सूचना जो है Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग ने जारी किया है अभी। और इसमें बता दें कि इसमें जो है सिक्स टू एट अभ्यर्थियों का परीक्षा जो है आपका स्थगित हो गई है। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आपको पता ही होगा कि ट्वेंटी थर्ड जो है जून से आपका जो है सिक्स टू एट अभ्यर्थियों का जो है यहाँ पे एग्ज़ाम होना था फर्स्ट पेपर का। तो यहाँ पे पेपर का जो है फर्स्ट पेपर का परीक्षा तिथि जो है यहाँ पोस्टपोन कर दिया गया है। तो इस वीडियो में जानेंगे कि किनका किनका परीक्षा जो है यहाँ पोस्टपोन्ड हुआ है। तो बने रहिएगा वीडियो में अंत तक, एक बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। चलिए मैं अभी नोटिस की ओर आपको ले चलता हूँ। देख सकते हैं दोस्तों, अभी रिसेंट का जो है ये नोटिस है, डेट देख सकते हैं nineteen six two thousand twenty four. Jharkhand प्रारंभ, प्रारंभिक विद्यालय प्रशिक्षित सहायक आचार्य संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023, देख सकते हैं आवश्यक सूचना नंबर 41। इसमें बताया जा रहा है कि Jharkhand प्रारंभिक विद्यालय प्रशिक्षित सहायक आचार्य संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 एवं Jharkhand लोक सेवा आयोग यानी जेपीएससी द्वारा आयोजित संयुक्त असैनिक सेवा परीक्षा 2023 की परीक्षा एक ही दिन होने के फलस्वरूप परीक्षा की तिथि में परिवर्तन हेतु कतिपय अभ्यर्थियों से आवेदन प्राप्त किए गए हैं। यानी यहाँ पे देख सकते हैं, मैंने इससे बिफोर जो आपका वीडियोस मैंने बनाया था, इससे पहले वाला वीडियो जिसमें मैंने बताया हुआ था कि आपका जो है जेपीएससी मेंस का एग्ज़ाम और ये सहायक आचार्य सिक्स टू एट का एग्ज़ाम जो है सेम डेट में होने जा रहा है, इसलिए ये परीक्षा जो है आपका स्थगित हो सकती है। तो बिल्कुल देखिए स्थगित हो गई है और इसमें बताया गया है यही कारण है स्थगित होने का कि जेपीएससी मेंस का एग्ज़ाम जो है आपका होना है 22 से लेकर 24 जून जो है जून में। तो इस वजह से जो है यहाँ पे सेम डेट में दोनों परीक्षाएँ हो जा रही थी, इसलिए परीक्षा को स्थगित किया गया है। आप समझते हैं कि किनका किनका परीक्षा जो है यहाँ पे स्थगित हुआ है। ध्यान से वीडियो को समझिएगा, पूरे वीडियो को देखना है तभी आपको सारी क्लियरिटी आएगी कि किनका परीक्षा यहाँ स्थगित हुआ है। ध्यान से समझे। इंटरमीडिएट प्रशिक्षित सहायक आचार्य कक्षा वन टू फिफ्थ से संबंधित अभ्यर्थियों द्वारा प्राप्त आवेदन के आलोक में आयोग द्वारा अभ्यर्थियों की परीक्षा अगले आदेश तक स्थगित की जाती है। यानी वन टू फिफ्थ का भी जो है यहाँ पे कैंडिडेट का भी जो है परीक्षा पोस्टपोन किया गया है और ये अगला परीक्षा कंडक्ट कराया जाएगा अगले आदेश तक। आप देख सकते हैं किन किन अभ्यर्थियों का जो है यहाँ पे परीक्षा पोस्टपोन्ड हुआ है, जिनका पंजीयन संख्या यानी रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे दिया हुआ है। ये बात कर रहे हैं वन टू फिफ्थ वालों के लिए। तो दिए गए ये जो रजिस्ट्रेशन नंबर है, इन सभी अभ्यर्थियों का जो है यहाँ पे परीक्षा पोस्टपोन्ड किया गया है। यहाँ थर्टीन कैंडिडेट का जो है परीक्षा यहाँ पे पोस्टपोन्ड किया गया है, यानी अगले आदेश तक ये जो है परीक्षाएँ इनकी नहीं ली जाएगी, यानी जब तक अगला आदेश जारी किया जाएगा तभी इनकी परीक्षा ली जाएगी। अभी उसका तिथि नहीं बताया गया है कि कब कंडक्ट होगी, लेकिन ये रजिस्ट्रेशन वाले नंबर वाले कैंडिडेट का जो है यहाँ परीक्षा पोस्टपोन कर दी गई है। नेक्स्ट पॉइंट में देखिए यहाँ पे बताया जा रहा है कि स्नातक प्रशिक्षित सहायक आचार्य यानी कक्षा सिक्स टू एट से संबंधित अभ्यर्थियों द्वारा प्राप्त आवेदन के आलोक में आयोग द्वारा संबंधित अभ्यर्थियों की परीक्षा दिनांक चौबीस छः दो हज़ार चौबीस के उपरांत आयोजित करने का निर्णय लिया गया है। संबंधित अभ्यर्थियों का पंजीयन संख्या ये है, यानी सिक्स टू एट जो स्नातक प्रशिक्षित सहायक आचार्य है और जिनके आवेदन जो दे के आए थे जेएसएससी ऑफिस में, उन्हीं का जो है यहाँ पे परीक्षा इस पोस्टपोन किया गया है और उन सभी अभ्यर्थियों का पंजीयन संख्या जो देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ पे दिया गया है। और बात करें तो 18 कैंडिडेट का जो है सिक्स टू एट जो है स्नातक प्रशिक्षित सहायक आचार्य का जो है अभ्यर्थियों का परीक्षा पोस्टपोन किया गया है। यानी यहाँ पे जो आपको दिख रहा है रजिस्ट्रेशन नंबर, इन सभी अभ्यर्थियों का परीक्षा पोस्टपोन हुआ है। सिर्फ और सिर्फ इन्हीं लोगों का हुआ है, सबका नहीं हुआ है। इस बात को ध्यान रखिएगा। इन्हीं लोगों का क्यों हुआ, उसके पीछे का रीज़न है, इन लोगों ने जो है जेएसएससी ऑफिस गए थे और इन्होंने जो बाकायदा ऑफिस में जाके जो है आवेदन जमा किए थे इसके रिगार्डिंग, तो इस वजह से इनके जो है यहाँ पे इनका परीक्षा पोस्टपोन हुआ है। तो एक देखिए बड़ी अपडेट है। साथ ही साथ यहाँ पे देख सकते हैं लास्ट पॉइंट में बताया जा रहा है कि इसके अतिरिक्त प्राप्त अन्य आवेदन में दोनों परीक्षा एक ही तिथि में होने के संबंध में साक्ष्य के रूप में मात्र एक प्रवेश पत्र रहने की स्थिति में प्राप्त आवेदन पर कोई कार्रवाई अपेक्षित नहीं होगी, इन्होंने ये भी कहा है। मान लीजिए आपका भी जो है यहाँ पे परीक्षा जो है 22 से 24 जून के बीच में आपका पड़ रहा है, किसी डेट में आपका है 23 से तो इसे भी स्टार्ट है, 23 और 24 में अगर किसी डेट में आपका एग्ज़ाम है और आप एक ऐसे कैंडिडेट हैं जो अभी जाके जो है जेएसएससी ऑफिस में जाके जो है आवेदन जमा करेंगे कि मेरा भी परीक्षा जो है पोस्टपोन्ड होना चाहिए, तो उस केस में अगर सिंगल कैंडिडेट होंगे तो उनका परीक्षा पोस्टपोन नहीं कराया जाएगा। इसकी संख्या अगर ज़्यादा से ज़्यादा होगी, मान लीजिए आप जो है सात आठ जन दस जन कैंडिडेट बन के जाएंगे, तब आपका जो है यहाँ पे परीक्षा पोस्टपोन्ड हो सकती है, अदरवाइज़ नहीं हो सकती है। यही लास्ट लाइन में बताया गया है। तो देख सकते हैं दोस्तों एक बड़ी अपडेट निकल के आ रही है।
आई होप कि आपको क्लियर हो गई होगी कि किनका परीक्षा पोस्टपोन्ड हुआ है। फिर मैं बता देता हूँ, सबका परीक्षा पोस्टपोन्ड नहीं हुआ है, सिर्फ और सिर्फ उन्हीं कैंडिडेट का हुआ है जिन्होंने जो है जेएसएससी कार्यालय में जाके जो है आवेदन जमा कराए थे, और आवेदन वही कैंडिडेट कराए हैं जिनका यहाँ पे देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन नंबर दिया हुआ है। इन सभी कैंडिडेट का परीक्षा सिर्फ पोस्टपोन्ड हुआ है, बाकी सबका एज इट इज़ जिस जिस तिथि में है उसी तिथि में होगा। तो ये थी दोस्तों अभी की अपडेट। आई होप कि वीडियो अच्छी लगी होगी, तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और ये इन्फॉर्मेशन अपने फ्रेंड सर्कल में ज़रूर फैलाइए, उन्हें भी इन्फॉर्म कीजिए, उन्हें भी सूचित कीजिए। Thanks for watching.